मेरी पूरी फैमिली हैं ये चार उलुदे पठे जो लंदिन गाना चाहते हैं उनमें एक लड़की है मन्नू है अधार दस्तों अधामाइग स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है सबसे पहले शारु खान को हमारे तर्फ से वेरी वेरी हैपी बॉर्थ डेइज शारु खान की लिए इस साल काफी ब्लॉक्बास्टर रहा साल की शुरुआत में फिल्म पठान से एंट्री की और ठीक स साथ महने बाद सितंबर में फिल्म जवान रिलीज हुई दोनों ही मुवी ने परदे पर नए-नए रिकॉर्ड बनाए अब साल 2023 का आखरी भी सिनेमा में शारु खान का होने वाला है लगता है दो हजार तेवी शारु खान अपने नाम करके ही रहेंगे पठान और जवान की सुपर सक्सेस के बाद उनकी अगले फिल्म डंकी की पहले जलक सामने आई है राजकुमार हिरानी के डिरेक्शन में बनी इस मच अवेटेड मुवी का टीजर अब फैंस के सामने है किंखान के 58 में जनम दिन पर डंकी का टीजर रिलीस किया गया है ऐसे में शारु खान के फ फिल्म में देखना मिस्स किया हो तो आप के लिए गुड न्यूज है शारु खान की फिल्म नेट्फ्लिक्स पर रिलीज हो गई है गुवे एक्सेंडेड कट के साथ हिंदी में तमिल और तेल्गू में स्ट्रीम हो रही है फिल्म की पहली जलक धंकी ड्रॉप वन राजकु और दोस्तों को स्लेबरेट करती है तीजर में कई सारे फन एलिमेंट देखने को मिलते हैं मुवी के कैरेक्टर्स काफी पावरफुल है बहुत जल्द फिल्म का ड्रॉप रिलीज किया जाएगा इस साल आई दो फिल्म में शारुख खान का मासी आउतार दिखा है परदे प जाती है विकी कोशल का स्वाइग फैंस का देल जेत रहा है शोशल मीडिया पर डंकी की पहली जलग को पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है यह फिल्म सिनिमा घरों में 22 दिसंबर को रिलीज होगी साल की शुरुआत में पठान मिड में जवान और आखिर में डंकी के साथ दो हजार तेरीस को धमाकेदर अंदाज में अलविदा कहने वाले हैं डंकी में शारुक खान की लेडी तापसी पन्नु है यह पहली बार होगा जब इन दो कलाकारों को फैंस सिल्वर स्क्रीन पर साथ देखेंगे मूवी में दिया मिर्जा धर्मेंद्र बोमन इरानी काजल और विक्ति कोशल केमियो रोल में दिखेंगे तो दोस्तों यह एक बहुत बड़ा तोफा है शारुक खान की फैंस के लिए उनके बर्थडे पर उडंकी के लिए आप कितना एक्साइट हैं और आप इस पर अपनी क्या राय देना चाहते हमें कॉमेंट में बताएं औ आप है थादिए झाल करो चाहते हैं और बताएं प्रॉकष नच्ट रखिसे फिए बना इए उनके बड़ा ज़ी प्रण दोफड़ा बेड़ा खेंगा में अल्सक्भर श्रॉक्ट यणेड़ां चाहते हैं इंए बताएं उनके बमुट यह उनके बड़ाव दो दोड़ाती झाल झाल